Hello student, this is Aishwarya Sharma. हम पढ़ रहे थे विषय गणित। विषय गणित में हम पढ़ेंगे दशमलव। दशमलव में हम पहले भी कुछ अभ्यास प्रश्न कर चुके हैं। आज हम करेंगे दशमलव में एक्सरसाइज 8.2। आइए चलते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, स्थानीय मान सारणी को देखकर दशमलव रूप में लिखिए। अब हमें देखना है ये स्थानीय मान सारणी दे रखी है ना, या टेबल दे रखी है हमें एक, इसमें इनके मान दे रखे हैं। तो अब हमें इसे देखकर दशमलव रूप में लिखना है। यहाँ है सैकड़ा, फिर यहाँ है दहाई, इकाई, दशांश, शतांश और हजारवा। अब इकाई तो हमें पता है एक होती है, दहाई का मतलब दस होता है और सैकड़ा का मतलब सौ। दशांश का मतलब क्या होता है, एक बटे दस, ये हम पढ़ चुके हैं लास्ट क्लास में। एक शतांश एक बटे सौ, ये भी हम पढ़ चुके हैं। और हजारवा एक बटे एक हजार। तो अब यहाँ देखो फर्स्ट ए पार्ट जो हमारा दे रखा है, क्या देखो सैकड़े के नीचे कोई संख्या है? नहीं है। दहाई के नीचे भी नहीं है। इकाई के नीचे एक संख्या है जिसका मान है जो दे रखी है तीन, तो ये हो जाएगा तीन गुणा एक। अब शतांश के नीचे भी एक संख्या है, ये दे रख हो जाएगी दो गुणा एक बटे दस। अब यहाँ देखो दशांश के नीचे है, अब शतांश के नीचे भी है, ये है संख्या पाँच, पाँच गुणा एक बटे सौ, ये हमारी हो जाएगी। हजारवा के नीचे कोई संख्या नहीं है, तो अभी हम इसे क्या लिखेंगे, तीन की एक में गुणा करेंगे तीन आएगा, दो की गुणा करेंगे एक बटे दस में दो बटे दस हो जाएगा, पाँच की गुणा करेंगे एक बटे सौ में तो ये पाँच बटे सौ हो जाएगा। अब तीन तो ऐसे ही आ जाएगा। अब दो को जब दस से भाग देंगे तो जीरो पॉइंट टू आएगा, पाँच को सौ से भाग देंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव आएगा। कल मैंने आपको ये समझाया भी था कि एक नंबर है, जब उसमें एक दस से भाग देंगे तो एक जीरो है तो पॉइंट एक डिजिट पहले लगेगा, तो यानी कि पॉइंट टू ये हो जाएगी। और अगर कोई नंबर है उसे सौ से भाग दे रहे हैं तो दो जीरो है तो पॉइंट दो डिजिट पहले लगेगा, पर यहाँ हमारे पास एक ही डिजिट है तो एक डिजिट कहाँ से लाएं, तो उसके लिए हम जीरो लगा देते हैं और फिर पॉइंट लगाते हैं, तो पॉइंट जीरो फाइव ये हमारा हो जाएगा। अब यहाँ देखो बी पार्ट में क्या बोला है, बी पार्ट में सैकड़ा पे वन है तो ये क्या हो जाएगा एक गुणा सौ। फिर आगे देखो दहाई पे कुछ भी नहीं है तो जीरो गुणा दस कर दिया, इसे आप नहीं भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं मानी जाएगी। अब इकाई है, इकाई में क्या है, इकाई में दे रखा है दो, तो ये हो जाएगा दो गुणा एक। अब दशांश में है छः, तो ये हो जाएगा छः गुणा एक बटे दस। अब शतांश में तीन है तो तीन गुणा एक बटे सौ, और हजारवा में जीरो है, तो ये फिर से मैं वही कहूँगी कि इसकी कोई वैल्यू ही नहीं है अगर देखा जाए। क्यों नहीं है? क्योंकि जीरो से जब किसी भी नंबर की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर ऑलवेज क्या आता है, जीरो ही आता है। तो एक की हमने किसमें गुणा करी, सौ में जब हम एक की गुणा करेंगे तो हमारा क्या आंसर आएगा, हमारा आंसर आएगा सौ। क्या आंसर आएगा, सौ।
सौ आएगा। फिर ये तो कोई वैल्यू ही नहीं है, दो की एक में गुणा करी दो, छः की इसमें गुणा करी तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स, फिर ये आ गया zero point zero three plus zero, ये आ गया हमारा। अब हम जब इन सबको ऐड करेंगे तो सौ में जब दो जोड़ोगे तो एक सौ दो, सौ में जब ज़ीरो पॉइंट छः जोड़ोगे एक सौ दो में तो एक सौ दो पॉइंट सिक्स हो जाएगा, जब ज़ीरो थ्री जोड़ोगे पॉइंट ज़ीरो थ्री तो एक सौ दो दशमलव छः तीन, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब सी पार्ट में क्या है, सैकड़ा, दहाई, इकाई, ये सब है। सैकड़ा पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो गुणा सौ हो जाएगा, दहाई की जगह तीन गुणा दस हो जाएगा और इकाई की जगह ज़ीरो गुणा एक हो जाएगा, दशांश की जगह ज़ीरो गुणा एक बटे दस, शतांश की जगह दो गुणा एक बटे सौ और हजारवा की जगह पाँच गुणा एक बटे एक हज़ार, ये हो गया। अब ज़ीरो की सौ में गुणा करते हैं तो ज़ीरो ही आता है, तीन की दस में गुणा करते हैं तो तीस आता है, ज़ीरो की एक में करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा, ज़ीरो की एक बटे दस में करेंगे तो भी ज़ीरो ही आएगा। अब दो को जब सौ से हम भाग करेंगे तो दो ज़ीरो है, दो डिजिट पहला पॉइंट आएगा, तो इसलिए हमारा हो जाएगा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दो। अब क्या है, ये पाँच है ना, तो एक दो तीन, तो पाँच की जब हम गुणा करेंगे वन अपॉन थाउजेंड में तो ये तीन डिजिट पहले पॉइंट आ जाएगा, तो ये आ गया पाँच। हमारे पास एक ही डिजिट थी तो हमने दो डिजिट लेने के लिए दो ज़ीरो लगा दी, तो हमारे प्लस करके आंसर हो जाएगा तीस दशमलव ज़ीरो दो पाँच। अब यहाँ क्या है, डी, डी पार्ट में यहाँ पे दो है, एक है, एक है, नौ है और ज़ीरो और दो। आइए इस पार्ट को भी देख लेते हैं हम, डी पार्ट को। क्या था हमारा, सैकड़े की जगह दो था तो दो गुणा सौ, फिर हमारा दहाई की जगह एक था तो एक गुणा दस, फिर इकाई की जगह भी एक ही था तो एक गुणा एक, फिर दशांश की जगह नौ था तो नौ गुणा एक बटे दस, शतांश की जगह ज़ीरो था तो इसलिए ज़ीरो गुणा एक बटे सौ, और फिर हजारवा की जगह दो था तो दो गुणा एक बटे हज़ार। तो दो की जब आप सौ से गुणा करते हैं तो आपका आंसर आएगा दो सौ, एक की दस से गुणा करेंगे तो दस, एक की एक में करेंगे तो एक, नौ की एक बटे दस में करेंगे तो ज़ीरो दशमलव नौ, और ज़ीरो की इसमें करेंगे तो ज़ीरो, और फिर ऐसे ही ये आ जाएगा। जब आप इन सबको प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा दो सौ ग्यारह दशमलव नौ ज़ीरो दो। एक बार मैं आपको यहाँ लिख कर ही बता देती हूँ, देखो दो सौ, फिर इसके नीचे लिखोगे दस, यहाँ लिखोगे एक, फिर यहाँ पॉइंट लगा के, यहाँ पॉइंट लगा के यहाँ आ जाएगा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो नौ, ज़ीरो नौ लिखेंगे नहीं, यहाँ लिखेंगे ज़ीरो, और पहले इन सबको प्लस कर लेते हैं तो हमारा आएगा वन वन टू। अब ये क्या है हमारा टू वन वन, अब इसमें क्या प्लस करना है ज़ीरो दशमलव नौ, तो यहाँ पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो ले लेंगे। अब यहाँ क्या लिखेंगे पॉइंट ज़ीरो नहीं पॉइंट नौ है ये ज़ीरो नौ। अब क्या लेंगे पॉइंट, तो पॉइंट तो पॉइंट के नीचे ही आता है ज़ीरो ज़ीरो दो। तो जब आप इन्हें प्लस करोगे तो यहाँ देखो यहाँ तो कोई भी नंबर नहीं है तो यहाँ ज़ीरो ही मान लो, जब यहाँ दो आ जाएगा, यहाँ ज़ीरो ही आ जाएगा, यहाँ नौ आ जाएगा, दशमलव के नीचे दशमलव, एक में ज़ीरो जोड़ोगे एक दो एक एक।
ठीक है, अब देखो ई पार्ट में दशांश की शता, सैकड़े की जगह हमारा ज़ीरो था तो ज़ीरो गुणा सौ, दहाई की जगह एक था तो एक गुणा दहाई, फिर इकाई की जगह दो था तो दो गुणा एक, दशांश की जगह दो था तो दो गुणा एक बटे दस, शतांश की जगह क्या था, चार था तो चार गुणा एक बटे सौ, और हज़ारवा की जगह एक था तो एक गुणा एक बटे हज़ार। जब इन्हें सॉल्व करोगे तो आपका आएगा ज़ीरो, दस की एक में मल्टीप्लाई दस, दो की एक में दो, ये आ जाएगा zero point two, zero point zero four, zero point zero zero one. अब जब आप इन्हें प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा बारह दशमलव दो चार एक। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें हमसे पूछा है कि निम्न दशमलव को स्थानीय मान सारणी बनाकर लिखिए। अब पहले हमें स्थानीय मान सारणी दी हुई थी लास्ट क्वेश्चन में और उसे हमने दशमलव में लिखा था। अब दशमलव दिया हुआ है, इसे स्थानीय मान सारणी में लिखना है। तो ये तो बहुत ईजी हो गया। सैकड़ा, दहाई, इकाई, दशांश, शतांश, हजारवा, यही हम लिखते हैं ना, सैकड़ा, दहाई, इकाई, दशांश, शतांश और हजारवा। अब क्या लिखेंगे हम, अब यहाँ लिखेंगे हम सैकड़े के नीचे सौ, ये सारे इनके वैल्यूज हमने यहाँ लिख दिए, इनके मान। अब देखो यहाँ क्या है, ये जो है दो हमारा किसके नीचे है, तो नौ जो है हमारा किसके नीचे है, शतांश के, तो नौ के नीचे हमने लिख दिया शतांश, शतांश के नीचे लिख दिया नौ, और हजार पे कुछ नहीं है। तो ये हो गया हमारा A part complete. B part में देखो ये है दो दशमलव जीरो आठ, तो दो क्या है, दो की वैल्यू हमारी क्या है, इकाई के स्थान पे आ रहा है, दशमलव के जस्ट पहले वाला जो होता है वो क्या होता है, इकाई का होता है ना, तो हमने इकाई के नीचे लिख दिया दो और बाकी दहाई और सैकड़ा के नीचे जीरो जीरो लिख दिया। अब दश दशमलव के जस्ट बाद वाला जो होता है वो होता है दशांश, तो दशांश पे हमें दिख रहा है कि कुछ भी नहीं है, जीरो है, तो दशांश के नीचे हम लिख देंगे जीरो, और शतांश पे क्या दे रखा है, शतांश पे दे रखा है आठ, तो हम यहाँ लिख देंगे आठ। अब आगे का जो सी पार्ट है उसमें बोला है उन्नीस दशमलव छः जीरो, तो उन्नीस क्या है हमारा, इसे हम ब्रेक करेंगे तो ये टेन प्लस नाइन में ब्रेक होगा ना, तो ये क्या हो जाएगा, नौ गुणा एक, यानी कि नौ किसके नीचे आएगा, इकाई के नीचे आएगा। अब ये क्या है दस, दस क्या है हमारा दहाई, तो एक गुणा दस, तो किसमें आएगा, अगर इसे हम इसे ब्रेक करेंगे तो ये हो जाएगा एक गुणा दस, तो क्या आया एक, तो हमारा एक आएगा दहाई के नीचे। अब दशांश के नीचे क्या आएगा, छः आएगा, और बाकी जगह जीरो जीरो। अब ये क्या है, इकाई दहाई सैकड़ा, तो एक आएगा हमारा सैकड़ा के नीचे, दहाई चार किस पे आ रहा है, दहाई पे, तो चार आएगा दहाई वाले स्थान पे, और आठ कहाँ आएगा, इकाई वाले स्थान पे। अब क्या होता है, ये दशमलव के बाद से चलता है दशांश, शतांश और हजारवा, तो दशांश पे क्या है तीन है, शतांश पे दो है और हजारवा पे जीरो है। अब यहाँ देखो ई पार्ट में हमें क्या बोला है, हमें बोला है दो सौ दशमलव आठ एक दो, तो दो सौ है ना, तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़े के नीचे क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, दहाई और इकाई के नीचे जीरो है तो जीरो जीरो आ जाएगा, और दशमलव के बाद जो चलता है ये क्या है, ये दशांश है, दशांश पे आ जाएगा, दशांश के नीचे आ जाएगा आठ, फिर क्या है ये शतांश है, शतांश के नीचे आ जाएगा एक, और फिर क्या है ये, फिर ये हजारवा है, तो हजारवा के नीचे आ जाएगा दो।
समझ आया? अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें क्या बोला है? इसमें बोला है निम्न में से प्रत्येक को दशमलव रूप में लिखिए। अब ये है बीस, तो बीस को तो बीस ही लिखेंगे, नौ को नौ ही लिखेंगे, चार बटे दस पहले हमने ये क्वेश्चन उतार लिया। अब बीस की जगह बीस ही आएगा, नौ की जगह नौ, चार को दस से भाग दोगे तो जीरो दशमलव चार आएगा, और एक को सौ से भाग देंगे तो जीरो दशमलव जीरो एक। क्यों? क्योंकि दो जीरो है तो दो डिजिट पहले पॉइंट आएगा, एक डिजिट हमारे पास एक है, दूसरी डिजिट के लिए हम जीरो लगा लेंगे। अब हमारा आंसर हुआ, जब हम ट्वेंटी में नाइन प्लस करेंगे तो ट्वेंटी नाइन, पूर्ण संख्या में पूर्ण संख्या प्लस होती है पूर्ण भाग में। अब जीरो दशमलव चार और जीरो दशमलव एक, तो ये क्या हो जाएगा? जीरो दशम उनतीस दशमलव चार एक। अब क्या है हमारा बी पार्ट, तो एक सौ सैंतीस तो ऐसे ही आ जाएगा, पाँच बटे सौ, तो क्या हो जाएगा? तो दो जीरो है ना, तो दो डिजिट पहले पॉइंट आ जाएगा, तो जीरो दशमलव जीरो पाँच ये हो जाएगा। तो अब क्या होगा ये, जब इसमें एक सौ सैंतीस में हम जीरो दशमलव जीरो पाँच प्लस करेंगे तो एक सौ सैंतीस दशमलव जीरो पाँच ही हमारा हो जाएगा। ई पार्ट में देखिए, यहाँ दे रखा है हमें, हम्म, क्या दे रखा है हमें, पहले हम सी पार्ट देखते हैं। यहाँ सी पार्ट में हमें दे रखा है सात बटे दस, क्या दे रखा है? सात बटे दस, फिर छः बटे सौ, फिर चार बटे एक हज़ार। सात बटे दस है ना, तो एक जीरो है तो एक डिजिट पहले पॉइंट आएगा, दो जीरो है तो दो डिजिट पहले पॉइंट आएगा जीरो दशमलव जीरो छः, और तीन जीरो है तो तीन डिजिट पहले पॉइंट जीरो दशमलव जीरो जीरो चार। तो क्या आ जाएगा ये सात छः चार, क्या आ जाएगा? तो ये हमारा हो जाएगा जीरो सात चार छः। ठीक है, अब हम चलते हैं ई क्वेश्चन पे। उसमें हमें बोला है सात सौ प्लस बीस प्लस पाँच प्लस नौ बटे सौ। तो इसमें क्या है, सात सौ प्लस बीस प्लस पाँच, तो सात सौ के नीचे सात सौ आ जाएगा, बीस के नीचे बीस आ जाएगा, पाँच के नीचे पाँच। और जब नौ को आप सौ से डिवाइड करोगे तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो नौ। तो जब आप इन सबको प्लस करोगे तो ये हो जाएगा सात सौ बीस और पाँच, यानी कि सात सौ पच्चीस दशमलव जीरो नौ। अब हमारा डी पार्ट हम देख लेते हैं। यहाँ डी पार्ट में हमें क्या बोला है, हमें बोला है तेईस प्लस दो बटे दस प्लस छः बटे हज़ार। तो अब हम इसे सॉल्व करते हैं तो तेईस की जगह तेईस ही आ जाएगा, दो बटे दस के नीचे आ जाएगा जीरो दशमलव दो और छः बटे हज़ार के नीचे आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो छः। क्यों? तीन जीरो है तो तीन डिजिट पहले पॉइंट आएगा, इसलिए एक ही डिजिट थी, दो जीरो और ले ली। तो इसका आंसर हो जाएगा तेईस दशमलव दो जीरो छः, क्योंकि ये क्या है, ये है हमारा दशांश, शतांश और ये हजारवा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न दशमलवों को शब्दों में लिखिए। अब इन्हें शब्दों में लिखना है तो जीरो दशमलव जीरो तीन है ना, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो को हम कहते हैं शून्य, शून्य दशमलव शून्य तीन, ये तो बहुत सिंपल है। अब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक दशमलव दो शून्य, है ना।
और ये क्या हो जाएगा? एक सौ आठ दशमलव पाँच छः। आप एक चीज़ ज़रूर याद रखिएगा यहाँ कि हम दशमलव के बाद वाले जो नंबर होते हैं उन्हें हम ऐसे नहीं पढ़ेंगे कि दशमलव छप्पन या दशमलव सत्तावन या दशमलव अट्ठावन, हम इन्हें बोलते हैं दशमलव पाँच छः। इन नंबर्स को हम अलग अलग करके बोलते हैं, क्योंकि अगर हम इसे छप्पन बोलेंगे तो छप्पन का मतलब क्या होता है? ये होता है पचास प्लस छः। तो ये पचास प्लस छः तो नहीं है ना, यहाँ पे तो पाँच का मतलब है पाँच दशांश और छः का मतलब है छः शतांश, तो इसलिए हम इन्हें अलग अलग करके पढ़ते हैं। एक सौ आठ दशम यानी कि एक सौ आठ दशमलव पाँच छः। अब इसे हम पढ़ेंगे तो इसे क्या पढ़ेंगे? इसे हम पढ़ेंगे दस दशमलव शून्य सात। अब इसे पढ़ेंगे ई वाले पार्ट को हम पढ़ेंगे शून्य दशमलव शून्य तीन दो। इसे क्या पढ़ेंगे? पाँच दशमलव शून्य शून्य आठ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या बोला है? संख्या रेखा के किन्हीं किन दो बिंदुओं के बीच निम्न संख्याएं स्थित हैं। अब देखो ये है जीरो दशमलव शून्य दशमलव शून्य छः, ये है ना, तो सभी संख्या जीरो और एक के बीच स्थित है। क्यों है? क्योंकि इनका जो पूर्ण भाग है सबका जीरो है। क्या है सबका पूर्ण भाग? यहाँ सबका जो पूर्ण भाग है, सबका पूर्ण भाग यहाँ जीरो है, जीरो है, तो इसलिए सारी संख्याएं जीरो से एक के बीच में स्थित हैं। तो जीरो दशमलव जीरो छः है ना, तो ये बिंदु एक के पास है। क्यों? क्योंकि जब पॉइंट के बाद सेकंड प्लेस पे क्या होता है, फाइव या फाइव से ज़्यादा होता है तो फर्स्ट प्लेस में एक ऐड कर देते हैं, ठीक है ना। तो जीरो में एक जोड़ोगे तो क्या आएगा, जीरो दशमलव एक आएगा। अब यहाँ देखो, यहाँ क्या है, यहाँ पॉइंट के बाद शतांश प्लेस, शतांश पे, यानी कि शतांश मतलब सेकंड प्लेस पे, जब पाँच या पाँच से ज़्यादा होता है तो पहले प्लेस में एक प्लस कर देते हैं ना, तो पॉइंट फोर है तो पॉइंट फोर में जब एक जोड़ोगे तो ये हो जाएगा पॉइंट फाइव। तो हमने क्या करा, इसको एक नंबर बढ़ा दिया तो ये हो गया पॉइंट फाइव। अब ऐसे ही इसे देखो, यहाँ क्या है, पाँच से ज़्यादा है तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव दो के पास स्थित है। अब ये है जीरो दशमलव छः छः। अब छः छः का मतलब क्या है, देखो सेकंड प्लेस पे क्या है, पाँच या पाँच से ज़्यादा है, तो हम छः वाले की जगह छः में एक प्लस करेंगे तो क्या आएगा हमारा सात, तो ये जाएगा जीरो दशमलव सात के पास स्थित है। अब यहाँ देखो जीरो दशमलव नौ दो, तो नौ दो है ना, तो दो क्या है हमारा, दो हमारा पाँच है या पाँच से ज़्यादा है, नहीं है, तो पहले वाले प्लेस में कुछ भी प्लस नहीं करेंगे, वो एज it is जो है वही आ जाएगा, तो ये जीरो दशमलव नौ ही रह जाएगा। तो जीरो दशमलव नौ दो बिंदु जीरो दशमलव नौ के पास स्थित है। अब हमारा है एफ पॉइंट में जीरो दशमलव पाँच सात, क्या है, जीरो दशमलव पाँच सात। तो देखो जरा सात जो है वो पाँच से ज़्यादा है, तो जब ये पाँच से ज़्यादा है तो ये क्या होगा, पहले प्लेस पे हम एक प्लस कर देंगे, तो जब आप पाँच में एक जोड़ोगे तो आपका आंसर आएगा छः, तो इसका मतलब ये हो जाएगा जीरो दशमलव छः के पास स्थित है।
न्यूनतम रूप में भिन्न बनाकर लिखिए। क्या क्या लिखेंगे न्यूनतम रूप में भिन्न बनाकर? देखो ए पार्ट हमारा, इसमें हमसे बोला है ज़ीरो दशमलव छः ज़ीरो, यही बोला है ना, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे, अब कितनी नंबर है पॉइंट के बाद दो, तो हम यहाँ दो ज़ीरो लगा देंगे। अब बस कुछ नहीं करना, इसको सॉल्व करना है। ज़ीरो से हमारी ज़ीरो जाएगी, टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा तीन बटे पाँच, यानी कि थ्री बाय फाइव। अब यहाँ पे है ज़ीरो दशमलव ज़ीरो पाँच, फिर से वही पॉइंट के बाद दो नंबर है तो अपॉन में दो ज़ीरो आ जाएंगी। जब आप इसे काटोगे पाँच से तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और ज़ीरो की ज़ीरो, तो एक बटे बीस। अब सी पार्ट में देखो ज़ीरो दशमलव सात पाँच है, ज़ीरो दशमलव सात पाँच है तो पॉइंट के बाद दो नंबर है तो दो ज़ीरो आ जाएंगी, तो सेवेंटी फाइव बाय हंड्रेड, तो ये हो जाएगा। जब आप इसे पाँच से ही काट सकते हैं क्योंकि लास्ट में पाँच और ज़ीरो आ रहा है, जब पाँच से इसे काटोगे तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह और यहाँ हो जाएगा बीस, ठीक है। अब भी आगे चल सकता है, तो हम क्या करेंगे, पाँच तीन पंद्रह और पाँच चौक बीस, और आप इसे पच्चीस से भी डायरेक्ट सरलतम रूप में लिख सकते थे, पच्चीस तिया पिछहत्तर और पच्चीस चौक सौ, ठीक है। अब डी पार्ट में हम देखेंगे ज़ीरो दशमलव एक आठ, तो एक आठ वही दो नंबर है तो दो ज़ीरो आ जाएंगी। अब इसे आप टू से काटेंगे तो टू नाइन ज़ा एटीन और टू फाइव ज़ा टेन और ज़ीरो की ज़ीरो, नाइन बाय फिफ्टी आ गया। अब क्या है हमारा ज़ीरो दशमलव दो पाँच, ज़ीरो दशमलव दो पाँच है तो दो दो डिजिट है तो क्या आ जाएगी दो ज़ीरो, ट्वेंटी फाइव वन से ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फोर से हंड्रेड, वन बाय फोर इसका न्यूनतम रूप हो गया। अब यह है ज़ीरो दशमलव एक दो पाँच, पॉइंट के बाद तीन नंबर है तो तीन ज़ीरो आ जाएंगी। तो अगर हम डायरेक्ट इसे काटना चाहें तो वन ट्वेंटी फाइव वन ज़ा वन ट्वेंटी फाइव और वन ट्वेंटी फाइव एट ज़ा वन थाउजेंड होते हैं। और आप इतना लंबा टेबल नहीं पढ़ सकते हैं तो आप इसे शॉर्ट में पाँच से काट सकते हैं। पाँच दूनी दस और पाँच पंजे पच्चीस, पाँच दूनी दस, ज़ीरो की ज़ीरो। अब भी ये पाँच से कट सकता है क्योंकि लास्ट में यहाँ पाँच है और यहाँ ज़ीरो है। पाँच पंजे पच्चीस, पाँच चौक बीस और ज़ीरो की ज़ीरो, अब भी कट सकता है। पाँच एकम पाँच और पाँच अट्ठे चालीस, तो एक बटे आठ। अब क्या है हमारा ज़ीरो दशमलव ज़ीरो छः छः, तो यहाँ क्या है पॉइंट के बाद तीन नंबर है ना, तो क्या आ जाएगा ये तीन ज़ीरो आ जाएंगी। तो जब आप इसे काटोगे तो दो तिया छः, दो तिया छः और यहाँ दो पंजे दस, ज़ीरो ज़ीरो, यानी कि तैंतीस बटे पाँच सौ। तो आज हमने क्या क्या सीखा? आज हमने सीखा भिन्न को बदलना, स्थान स्थानीय मान से, से दशमलव में लिखना, दशमलव को स्थानीय मान में लिखना, और हमने सीखा था राउंड ऑफ करना कि ज़ीरो दशमलव पाँच छः यहाँ पे है तो यहाँ पे देखो अगर सेकंड प्लेस पे पाँच या फिर पाँच से ज़्यादा कोई नंबर होता है तो पहले वाले प्लेस में हम एक जोड़ देते हैं। यहाँ पाँच है तो पाँच में एक जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा छः, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा राउंड ऑफ हो गया ज़ीरो दशमलव छः। और हमने क्या सीखा? और हमने सीखा कि जैसे यहाँ दे रखा है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, इसे न्यूनतम रूप में लिखना है तो पॉइंट हटा के पॉइंट के बाद दो नंबर है तो दो ज़ीरो आ जाएंगी। अब इसे काट देंगे, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, तो हो जाएगा एक बटे चार। और हमने क्या सीखा था, हमने सीखा था दो चार छः दशमलव पाँच और छः लिखा है तो हम इसे पॉइंट छप्पन नहीं पढ़ेंगे, हम इसे पढ़ेंगे पाँच छः, अलग अलग पढ़ते हैं हम इसे, पाँच अलग पढ़ेंगे और छः अलग पढ़ेंगे। पर इस पॉइंट से पहले वाले नंबर को हम पढ़ेंगे दो सौ छियालीस दशमलव पाँच छः, ठीक है। तो ये सब हमने सीखा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.